हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? सो, मैं सिमरन मैम और मेरे साथ हैं शुभम सर। हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं Engineers Wallah channel पर। तो आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ा अपडेट लेकर आए हैं। Himachal Pradesh Public Service Commission की तरफ से कुछ वैकेंसीज आउट हुई है Assistant Engineer की। तो ये जो वैकेंसीज हुई है आउट, इनके बारे में डिटेल में अभी हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में। तो शुभम सर आपको बताएंगे कि टोटल कितनी वैकेंसीज है, क्या इनका ग्रेड पे रहने वाला है।
जी मैम, जो hppsc ने वैकेंसीज निकाली है उसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 11। Assistant Engineer की वैकेंसीज है, डिपार्टमेंट है जल शक्ति डिपार्टमेंट है। और इसके साथ साथ अगर इसको, अ, कैटेगरी वाइज बाइफर्केशन करें तो अनरिजर्व्ड की इन्होंने 7 सीट्स रखी है, ठीक है। साथ ही साथ ग्रेड पे की बात करें तो 5400 का ग्रेड पे है, अराउंड 40,000 के आसपास आपकी सैलरी रहने वाली है। इसके साथ साथ अगर देखें तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसने दे रखा है कि full time degree in civil engineering from a institute या यूनिवर्सिटी को किसी भी ऐसी जगह से जो AICTE से अप्रूव्ड हो, उस जगह से आपकी, अ, डिग्री होनी चाहिए full time in civil engineering.
और बहुत बार बच्चों को कंप्लेंट रहता है कि डिप्लोमा में ही वैकेंसीज आती हैं, लेकिन इस बार सर देखने को मिल रहा है कि हमारा जो बीटेक होल्डर्स है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिग्री बोल रखी है, है ना।
हाँ। जी मैम।
और सर यहाँ पर अगर हम एज के बारे में बात करें तो एज क्राइटेरिया हमारा 18 इयर्स टू 45 इयर्स, और यहाँ साथ साथ मेंशन है कि जो आपका ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये कब तक फुलफिल होना चाहिए, जब फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट होगी। तो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट है हमारी फर्स्ट मई। तो फर्स्ट मई तक जितना भी इसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर बोल रखा होगा वो सब आपके पास होना चाहिए। तो इसके बाद सर नेक्स्ट पॉइंट पर डिस्कस करते हैं हम कि अप्लाई कैसे करना है।
नेक्स्ट पॉइंट मैम, इनका अप्लाई करने के लिए इन्होंने वेबसाइट का लिंक दिया है, hppsc की जो वेबसाइट है उस पर जाकर आप इसको अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ अगर हम इसमें और भी बात करें तो इम्पोर्टेंट जो एग्जामिनेशन फीस है, एग्जामिनेशन फीस जनरल कैटेगरी के लिए 400, एससी, एसटी और ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए इन्होंने रखा है 100। एक्स सर्विसमैन और फीमेल्स के लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है यहाँ पर। साथ ही साथ एक चीज और देख लेना इसमें एक इंपॉर्टेंट बात कि कैंडिडेट्स ऑफ अदर स्टेट्स है उनको अलाउ किया गया है, बट अदर स्टेट के जो रिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको अदर स्टेट के जो रिजर्व कैटेगरी के, अ, जो कैंडिडेट्स हैं उनको किसमें रखा जाएगा, यहाँ पर जनरल कैटेगरी में कंसिडर किया जाएगा। तो मतलब अदर स्टेट के जो स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए ओवरऑल सीट्स है 7।
ठीक है सर, तो ये हो गया हमारा फीस की बात। अब थोड़ा सा हमें ये भी डाउट रहता है कि क्या हमारा इसेंशियल मतलब क्वालिफिकेशन तो हो गया, अब ये भी देखना है कि सिलेबस भी कैसा रहेगा और एग्जाम पैटर्न भी क्या रहेगा, है ना।
जी मैम।
और सर यहाँ मेंशन भी किया है कि जो हमारे जितनी भी एग्जामिनेशन स्टेशन या सिटीज़ रहेंगी, तो हिमाचल की टोटल 3 जगह यहाँ पर मेंशन की है, धर्मशाला, मंडी और शिमला। यहाँ पर ही आपका एग्जाम होगा जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा, है ना। अब अगर हम सर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जैसे मैक्सिमम एग्जाम में होता है तो वैसे यहाँ पर 2 स्टेज में ही आपका पेपर होगा। तो पहला स्टेज इसको हम प्रीलिमिनरी भी बोल सकते हैं या इसको स्क्रीनिंग टेस्ट भी बोल सकते हैं, और दूसरा होगा आपका पर्सनैलिटी टेस्ट। और ये जो टेस्ट रहेगा, जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, सबसे पहले आपको ये क्वालिफाई करना होगा, ऑब्वियसली बात है, तभी आप पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। तो स्क्रीनिंग टेस्ट में आप लोगों का, सर इसके बारे में कुछ बताइए कि क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग है, कितने क्वेश्चंस हैं?
मैम स्क्रीनिंग जो टेस्ट है, स्क्रीनिंग टेस्ट आपका ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव कुछ भी हो सकता है, अभी तक फाइनलाइज नहीं किया इन्होंने, ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों लिखा है। साथ ही साथ इन्होंने ये भी लिखा है कि ये जो सीबीटी टेस्ट है ये ऑफलाइन भी हो सकता है, कंप्यूटर जो बेस्ड टेस्ट है इसको ऑफलाइन भी करा सकते हैं और सीबीटी मोड भी करवा सकते हैं। इन्होंने दोनों ही पॉइंट लिखे हैं। और इसके लिए इन्होंने मिनिमम पासिंग मार्क्स भी दिए हैं। जनरल कैटेगरी के लिए इन्होंने दिया है 25% और जो अदर कैटेगरी के, जो रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 20% मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, आपको इतने मार्क्स तो लाने ही होंगे। इसके साथ साथ इन्होंने टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी बताए हैं, हंड्रेड क्वेश्चंस बताए हैं, ईच क्वेश्चन वन मार्क का है, hundred question each question one mark, as well as ma'am इसमें नेगेटिव मार्किंग का भी है पॉइंट।
हाँ, हंड्रेड क्वेश्चन मेंशन है। हाँ, negative marking sir fifth point में शायद मेंशन है कि there will be negative marking.
हाँ तो
Incorrect answer के लिए नेगेटिव मार्किंग होगी। और मैंने एक पॉइंट देखा था, वन फोर्थ आपका नेगेटिव होगा अगर आप क्वेश्चन को गलत करते हो। अगर क्वेश्चन को नहीं सॉल्व करोगे तो उसके लिए आपका कोई मार्किंग नहीं होगा, लेकिन अगर किसी क्वेश्चन के आप दो ऑप्शंस करेक्ट कर देते हो तो उसको भी वो रॉन्ग कर देंगे, रॉन्ग मार्क करेंगे, ठीक है। तो इस बात का भी ध्यान रखना। बाकी इन्होंने पैटर्न भी दे रखा है कि जो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसमें क्या-क्या वेटेज रहेगा, कितना टेक्निकल आएगा, कितना नॉन टेक्निकल आएगा। सर इसके बारे में बताइए।
जी मैम, इसमें जो हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन आ रहे हैं आपके, उसके सेवेंटी क्वेश्चन तो आपका Civil Engineering से रिलेटेड रहेगा, जो भी पार्ट रहेगा। ट्वेंटी क्वेश्चन आपके जीके पार्ट का रहेगा, कहाँ का स्पेशली स्पेसिफाइड किया गया है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश का, और टेन क्वेश्चन आपके जनरल नॉलेज के रहेंगे जो नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स बेस्ड रहेंगे, ठीक है। तो आपका ओवरऑल हंड्रेड क्वेश्चन के अंदर सेवेंटी परसेंट टेक्निकल और थर्टी परसेंट आपका जनरल नॉलेज का पोर्शन रहेगा जो Himachal and Himachal and state से रिलेटेड रहेगा, हिमाचल एंड इंटरनेशनल नेशनल से रिलेटेड रहेगा, ठीक है।
यस सर, तो मुझे लगता है हम मैक्सिमम पॉइंट्स कवर कर चुके हैं।
जी मैम।
तो आप लोगों को ये लास्ट में अगर हम थोड़ा सा समराइज़ करें तो आपको ध्यान रखना है कि फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट फर्स्ट मई है, तो आप एक बार अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का तो, अ, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जब फॉर्म को फिल करेंगे। लेकिन अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और देखो जो पेपर होने वाला है वो बीटेक लेवल का होने वाला है, क्योंकि सत्तर मार्क्स जो है वो हमारे Civil Engineering के लिए है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। तो नोटिफिकेशन आने का वेट मत किया कीजिए कि नोटिफिकेशन आएगी तब तैयारी शुरू करेंगे। हम हर सेशन में आपको यही गाइड करते हैं। तो अभी क्या है कि हम और सेशन लाएँगे जिसमें हम पुराने जो हिमाचल के पेपर हुए हैं JE के और AE के, उसका एनालिसिस लेकर, जिसमें आपको आइडिया लग जाएगा कि पहले कितना कट ऑफ रहा था, कैसा एग्जाम का पैटर्न था, तो वो अलग से सेश-, अ, सेशन में आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो सर कुछ पॉइंट आप ऐड करना चाहते हैं या सेशन को एंड कर?
नहीं मैम, सेशन को ओवर करते हैं। ओवरऑल सारी डिटेल इनको दे दी गई है, अब इनको फॉर्म फिल करना है, एग्जाम देना है और एग्जाम निकालना है, सिर्फ इनका यही टारगेट होना चाहिए।
ठीक है, तो अभी हम सेशन को एंड करते हैं और ऐसे ही गाइडेंस सेशन और नई नोटिफिकेशंस के साथ आपको हम मिलते रहेंगे। Thank you everyone.
Thank you everyone.